शुभकामनाएं, दुआ, स्नेह भावना, सदिच्छा, ये सब वे भावनाएं हैं जो समाज आपको अपने गुणों के कारण देता है। वैसे साधारण रूप में ये किसी को बेकार की बातें लग सकती हैं, लेकिन किसी के भी जीवन में इन भावनाओं का बेहद खास स्थान होता है। हम जो भी कर्म करते हैं उसके अनेक पहलू होते हैं, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण होता है अपने साथ साथ किसी और के मन को संतोष देना। जब किसी के मन को संतोष मिलता है तो वो हमारे लिए मन की गहराइयों से दुआ करता है। अगर जीवन में लोग आपके प्रति सहनशील हैं तो समझिए कि आपने जीवन का सच्चा उपयोग किया है। इसके उलट यदि अनेक लोग एक साथ आपको नापसंद कर रहे हैं और आपके पतन के लिए, आपको नीचा दिखाने के लिए कोशिश कर रहे हैं, तो समझिए कि आपने जीवन को मात्र अपने लिए ही उपयोग किया है। जब आप संसार के लिए जीवन का एक हिस्सा समर्पित कर देते हैं, उसके लिए त्याग और सद्भावना रखते हैं, तो लोग आपके भले और मंगल की कामना करने लगते हैं। और जितने लोग आपके लिए मंगल भावनाएं रखते हैं, उतना ही समाज में आपका विरोध भाव कम हो जाता है। ये एक प्रकार से आपका समाज में किया गया एक निवेश यानी एक इन्वेस्टमेंट होता है। इस निवेश के प्रतिफल या कमाई का अंदाजा नहीं लगाया जा सकता, लेकिन ये आपके मन को शांति देती है, आपको खुशी देती है। क्योंकि कहा गया है कि हर दवा बेकार हो जाती है, लेकिन कोई भी दुआ कभी खाली नहीं जाती। दुआ वो रामबाण है जो हर हाल में फलती है। इस तरह बद्दुआ भी हर हाल में अपना असर जरूर दिखाती है। कबीर दास जी ने बिल्कुल सही कहा है, निर्बल को ना सताइए, जाकी मोटी हाय, मरी खाल की सांस से लोह भस्म होई जाए।